यह दस नमबर यह भी उसी टाइप का कुछ है तो दस नमबर में करेंगे क्या हमें क्या करना होगा यहां कॉस स्क्वाइर से अंसरहर में भाग देना होगा ताकि नीचे 10 में जाए ऊपर सेक में जैसे कि इसमें मैंने दिखाया था ना उसी करना होगा चलिए देखते हैं टता हर इमंद्स टता हर नहीं सकते हैं उपर पर इसक्वार से भाग देने पर यह भाग देने पे इवर्यका है 4sin square x बटा में cos square x प्लस 9 cos square x बटा में cos square x यह कट जाएगा चलिए अब आगे देखिए यहां हो जाएगा यह उपर जाएगा तो आपका 6 square x dx और बटा में हो जाएगा 4 10 square x प्लस में 9 यहीं न हो जाएगा आपका अब देखिए मैं इसे काम करता हूँ integration of 6 square x इसको थोड़ा सीधा करके लिखता हूँ 9 को मैं यहां 3 का square कर देता हूँ और प्लस इसे 2 10 x का whole square ऐसे कर देता हूँ ठीक है चलिए ऐसे कर सकता हूँ न अब देखिए क्या हो जाएगा यहां पर मैं माल लेता हूँ यहां लेट 2 10 x बराबर में t 2 10 x बराबर में क्या मानते हैं आपर t मानते हैं और फिर आप इसे differentiate करते हैं इसे differentiate करते हैं differentiating with respect to x तो यहां 10 का हो जागा सेक एसक्वाइर 101 के स्क्वाइर एक्स-ड बराबर में हो जाएगागे इसे बराबर बेट अंहें क्या हमाय। यहां पर आ जाएगा 10 2 10 स्क्वाइर nिकाल डेते हैं फोई यहां वन रडा में नीशे ओढ़ेरिधा और प्लस में इसके जगा पर आजा 2 into 1 by 3 1 by a 10 inverse 1 by 3 1 by a formula होता है ना 1 by a 10 inverse x by a यानिके t by 3 plus में c चलिए वापस से यहाँ t क्या value में रख देता हूँ ठीक है चलिए तो क्या हो जागा यहाँ 1 by 6 10 inverse t क्या value हो जागा 2 10 x और बटा में 3 plus में c इसका answer आ गया है समझ गए ना चलिए अगला